गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Dr. Seeta Chaubey, मनोविज्ञान विभाग, Marwari College Ranchi. बच्चों, पिछले क्लास में मैंने आपको आपको अधिगम के बारे में बताया था। आज मैं फिर उसके स्वरूप के बारे में मैं बता रही हूँ कि कुछ मनोवैज्ञानिकों ने काफ़ी परिभाषाएँ दी हैं। ये क्लास एलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए ही है, है ना। तो जो परिभाषाएँ दी हैं उन परिभाषा में उसका क्या स्वरूप है, क्या विश्लेषण होता है, उसे मैं अभी आपको बता रही हूँ। देखिए, जो मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिकों ने जो अपनी परिभाषाएं दी हैं उसका विश्लेषण करने पे हमें कुछ बातें प्राप्त होती है। जैसे पहला पॉइंट है, अधिगम व्यवहार में परिवर्तन को ही कहा जाता है। किसको कहा जाता है? अधिगम मतलब लर्निंग, जो व्यवहार में परिवर्तन होता है उसी को कहा जाता है। तो अधिगम व्यवहार में परिवर्तन अच्छा परिवर्तन या बुरा परिवर्तन को कहा जाता है। कहने का तात्पर्य है कि सीखने में व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसे ही हम लोग लर्निंग कहते हैं। अब देखिए, साइकिल चलाना सीखना, स्वेटर बुनना सीखना, ये सब अच्छे परिवर्तन के उदाहरण होते हैं। चोरी करना, झूठ बोलना आदि व्यवहार में बुरे परिवर्तन का उदाहरण है। सीखना में व्यवहार इन दोनों तरह के परिवर्तनों को सम्मिलित किया जाता है। सीखना तो कुछ भी हो सकता है, चाहे वो अच्छा सीखना हो या बुरा सीखना हो, है ना। तो दोनों तरह के व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो ये, ये अच्छा सीखना या बुरा सीखना दोनों ही सीखना होता है, दोनों को हम लोग सम्मिलित कर सकते हैं, है ना। और दूसरा इसका विश्लेषण होता है, व्यवहार में परिवर्तन अभ्यास या अनुभूति के फलस्वरूप होता है, है ना। देखिए, बिना अभ्यास या बिना अनुभूति का जो भी परिवर्तन होता है उसे हम लोग सीखना नहीं कहते हैं। व्यक्ति के व्यवहार में सिर्फ उसी परिवर्तन को सीखना कहा जाता है जो व्यक्ति द्वारा किए गए अभ्यास अनुभव के परिणाम स्वरूप होते हैं। व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन थकान हो जाने से भी होता है, कभी दवा खा लेने से भी होता है या उसमें परिपक्वता आने से भी होता है। परंतु ऐसे सभी परिवर्तनों को सीखना नहीं कहा जाएगा, क्योंकि ये अभ्यास या अनुभूति के फलस्वरूप नहीं होते हैं, है ना। तो इसे हम लोग सीखना नहीं कह सकते हैं। और अब देखिए, तीसरा पॉइंट है, व्यवहार में अपेक्षाकृत अस्थायी परिवर्तन होता है। व्यवहार में क्या होता है? अपेक्षाकृत माने अस्थायी परिवर्तन होता है। सीखने में व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वह वो अपेक्षाकृत अस्थायी रूप से होता है। जो व्यक्ति टाइप करना सीख लेता है वह उसे तुरंत भूल नहीं जाता है, बल्कि उसे काफ़ी दिनों तक याद रहता है, ताकि ये भविष्य में ठीक ढंग से समायोजन कर सके। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो भी व्यवहार होता है वो अस्थायी होता है। साइकिल सीखना या स्वेटर सीखना या सिलाई सीखना, कंप्यूटर सीखना, ये सब क्या होता है, तुरंत आदमी भूलता नहीं है, क्योंकि अभ्यास के द्वारा किया जाता है और तो वह जल्दी भूलता नहीं है। और उसके द्वारा क्या होता है, व्यक्ति अपने जीवन में का जो उद्देश्य होता है उसको प्राप्त करने में बहुत सहयोग उत्पन्न करता है, उसमें सहयोगी होता है, एडजस्ट करने में काफ़ी सहयोगी होता है और यह जो सीखना होता है वो अस्थायी होता है। समय अधिक होने के कारण थोड़ा बहुत उसमें परिवर्तन हो सकता है, मतलब वो थोड़ा भूल सकता है, लेकिन फिर प्रयास करने पर उसे उसी तरह का अनुभव प्राप्त होता है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि अधिगम तथा परिपक्वता मतलब में क्या अंतर होता है। Difference between learning and maturation. ठीक है, परिपक्वता में और अधिगम में सीखने में दोनों में क्या अंतर है, इसे हम स्पष्ट करते हैं। अभ्यास या अनुभूति के फलस्वरूप व्यवहार में हुए परिवर्तन को सीखना कहा जाता है। परिपक्वता या से तात्पर्य जीव में विकास तथा वर्धन की प्रक्रिया से पूरी होने से होता है। चूँकि परिवर्तन से जीव में विकास तथा वर्धन होता है, अतः स्वभाव इससे भी व्यवहार में स्वभाव तो इससे भी व्यवहार में परिवर्तन होता है। जैसे जन्म के समय शिशु निसहाय होता है, कुछ महीनों बाद उसके शरीर की मांसपेशियों का वर्धन होता है, परिणाम स्वरूप वह बैठना तथा चलना प्रारंभ कर देता है। इस तरह से जैसे जैसे उम्र बीतते जाता है उनमें परिपक्वता आते जाता है तथा उसके व्यवहार में परिवर्तन होते जाते हैं। तो अतः हम यही हम देखते हैं कि सीखना तथा परिपक्वता दोनों में ही व्यवहार में परिवर्तन होते हैं। इस समानता के बावजूद दोनों का अर्थ अलग अलग है। इन दोनों के स्वरूप को ठीक ढंग से समझने के लिए हमको क्या करना होगा, इन दोनों के बीच के अंतर को समझना होगा, है ना। तो इन दोनों के बीच के अंतर को हम कैसे समझेंगे, कुछ बातों को देख करके। कि अब देखिए, अभी हमने कहा कि जो परिपक्वता होता है, एक बच्चा होता है वो जन्म लेता है, वो बहुत ही निसहाय होता है, बहुत ही कमज़ोर होता है, तो वो कुछ भी नहीं कर सकता है, अपने कोई भी अनुभूति नहीं कर सकता है, कोई भी अनुक्रिया नहीं कर सकता है। तो जैसे जैसे उसका उम्र बढ़ते जाता है, उसकी मांसपेशियाँ मजबूत होते जाती हैं, मजबूत होते जाती हैं और वो धीरे धीरे चलना, उठना, बैठना सीखने लगता है। तो यदि वो इस तरह का सीखता है तो उसे हम लोग, उसको हम लोग ये सीखना नहीं कहेंगे। क्यों? क्योंकि वो उसका जो शारीरिक वृद्धि हुआ है, शारीरिक वृद्धि के कारण वो उस चीज़ को सीखता है। लेकिन हम, हमारे मनोवैज्ञानिकों ने कहा है कि जब व्यवहार में परिवर्तन हो तो उसको हम लोग सीखना कहते हैं। तो ये अंतर होता है किसमें, व्यक्ति के सीखना में ये अंतर होता है। और वो चलना और उठना बैठना कैसे सीखा? परिपक्वता के अनुसार, क्योंकि जैसे जैसे उसकी मांसपेशियाँ मजबूत होने लगी, उसका उम्र बढ़ने लगा, जब दो महीना, चार महीना, छः महीना, एक साल, तो बच्चा धीरे धीरे अपना उलटने लगता है, घुटने के बल चलने लगता है, फिर धीरे धीरे खड़ा होने लगता है, फिर दौड़ने लगता है। तो उसको हम लोग सीखना नहीं बोलते हैं। और सीखना हम किसे कहेंगे? जब बच्चा पाँच साल छः साल का जो हो जाता है और वो मान लीजिए छोटे बच्चे हैं और छोटे बच्चे यदि साइकिल सीखते हैं, वो गिरते हैं, फिर उठते हैं, फिर सीखते हैं, फिर गिरते हैं, फिर उठते हैं, तत्पश्चात जो उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है तो उसे ही हम लोग सीखना कहते हैं। वो यदि वो बच्चा चल रहा है तो वो तो एक परिपक्वता के अनुसार चल रहा है, उसका तो एक जन्मजात प्रक्रिया है। लेकिन ये ये साइकिल सीखना ये उसका जन्मजात प्रक्रिया नहीं होता है। तो हम लोग इस तरह से देखते हैं कि व्यक्ति कैसे इसको परिपक्वता के अनुसार सीखता है और व्यवहार में परिवर्तन के अनुसार सीखता है। तो बच्चों, अभी मैं फिर आपको अगले क्लास में इसको क्या बताऊंगी, परिपक्वता और अधिगम में मैं अंतर आपको बताऊंगी। अभी इस समय का क्लास इतना ही, अगले क्लास में मैं आपको इसमें दोनों में अंतर मैं आपको बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।